ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई ये देखो बापा सारा दूद बरबाद कर रहे हैं इस से अच्छा तो किसी गरीग को पिलाई देते हैं कम जब पेट तो भरता उसका पता नहीं है अनविश्वास कब खत्म होगा लोगों का बेटा तो उन्हें पूजा करने दे तो आम तो अनवे साथ मैं बेटा इसे गलती तेरी नहीं जल्ती शायद मेरी ही है जो मैं अपनी नौकरी पैसा कमाने में और तुझे एडूकेशन देने में इतना वीजी रहा कि शायद तुझे तुझे सालसकार देना ही बूल जा बेटा तुझे पता शिवलिंग होता क्या है नह नहीं पता ना कोई बात में तेरे जैसे बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि शिवलिंग होता क्या है लोग अपने-अपने हिसाब से उसका अलग-अलग यार्थ निकाल लेते हैं लेकिन असल में शिवलिंग माप पारवती और शिव का सवरूक है जो पूरी शृष्टि के न समुंदर मन्थन के वक्ट समुंदर में से बहुत सारा विश निकला और श्रिष्टी को बचाने के लिए भगवान शिवजी ने उसे धारन करिया जिसकी वज़े से उनका कंट पूरा नीला पड़ गया और उनके शरीर में बहुत जलन होने लगी और उनकी इसी पीडा को करने के लिए देवी देखताओं ने भगवान शिवजी पर जल और दूद का अभिशेक किया इसी लिए तो कहते हैं बेटा कि हमारे महादेव इतने भोले हैं कि वो तो मात्र जल दूद और बेल पत्र से ही परसन हो जाते हैं बेटा महादेव का अभिशेक करने के लिए जल वेस्टेज तो लोग भी बहुत सारी करते हैं, वो महंगे-महंगे रेश्टरान में जाते हैं, लेकिन खाना छोड़ के आजाते हैं, आप लोग बड़े बनाते हो, केक लाते हो, खाने के लिए, लेकिन उसे मुँपे मल देते हो, अगर यही खाना और केक आप किसी गरीब को देदो, तो उसका दो वक्त का पेद भर जाएगा, दिटा मुझे एक बात बता, आज तो 25 साल का हो गया है, तुने आज तक कितनों को दूद और खाना खिलाया हैं, बता बता, किसी को भी नहीं ना, जब भगवान को जल चलाने या दूद चलाने की बारी आती है, तभी हमे वेस्टिज और समा सेवा याद आती है, बेटा मैंने ही कहता कि मॉडन बद बदो, लेकिन अपने संस्कारों को हमेशा साब लेके चलू, मैं तो तुझे ये बात बताना भूल गया, लेकिन तू ये बात अपने बच्चे को बताना मत भूल ला, समझा, हाँ पापा, चला आ आपने अपने बच्चे को बहुत अच्छे संस्कार दी है, अरे, बहुत-बहुत धन्यवाद, बाई-बाई बिटा, अंकल, हर-हर महादेब, अरे, हर-हर महादेब, बिटा, हर-हर महादेब, माता पिता के जिल्मेदारी बनती है कि वो बच्चों के साथ धर्म की शिक्षा जरूर बाटे